गाईज सबसे पहले आप सभी को हैपी निव इयर और आज मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में कैसे आप निव इयर का स्टेटस बना सकते हैं जिहां गाईज आपने सही सुना है निव इयर का स्टेटस आप कैसे बना सकते हैं वह फिरी में ना कहीं से डाउनलोड क करना है न कुछ भी करना है आपको सिर्फ मैं अप्लीकेशन से अपने खुद का फोट्व के साथ अपना इस्टेटस बना सकते हैं खुद का इस बहुत कम समय में नहीं की समय लाएगा और अपना इस्टेटस आप बना setting बना लेंगे तो बहुत इंटरिक दिलिक जैसा कि आपको इंटरफेस से ही मालूम चल गया होगा कि मैं किस application पर हूँ यह application होने वाला है power director का और मैं आपको power director पर ही बताने वाला हूँ कैसे आप अपने status बना सकतें new year का और साथ में new year का नहीं और सब का भी बना सकतें अगर आप बनाना चाहें तो तो guys चलिए बिना देरी किये बिना समय कवाई आपका complete video में tutorial लेकर आ गया हूँ और समझाने वालों कैसे आप अपने status अपने new year का status अपने party का status खुद के phone से अपने खुद के creative से बना सकते हैं तो guys चलिए तो यहाँ पर काफी लोग तो पूछेंगे यह application हमको कहा मिलेगा यानि कि यह application जिसमें आपको कोई risk ना रहे तो यहाँ पर आपको यह application हमको आपको DM करना होगा यानि कि Instagram पर DM करना होगा अगर आप Instagram नहीं चलाते हैं तो Telegram आप चलाते होगे टेकनिकल वरूंट पांडे, वहां से आपको मेरा contact number भी मिल सकता है, आप वहां पर जाकर WhatsApp पर जाओं, जॉइन हो सकते हैं Twitter पर जॉइन हो सकते हैं, Telegram पर जॉइन हो सकते हैं, Instagram पर जॉइन हो सकते हैं तो guys, यहां पर मैं आपको समय गवाने नहीं आया हूं complete tutorial लेकर आ गया हूं, application पर तो सबसे पहले मैं power director application पर आ गया हूं, यहां पर आपको क्या करना होगा यहां पर आपको new project पर click करना होगा, साथ नगाज मैं आपको बता दू, new project पर click करने के बाद आपको फिर से back जाना है, जैसे आप बैक जाएंगे तो यहां पर आपको सबसे पहले intro पर click करना है, intro पर click करने के बाद काफी लोग इस तरह से interface पा जाते हैं लेकिन इसमें आपको new year का status का कोई भी option ही नहीं दिख रहा है तो यहां पर आपको क्या होगा, यहां पर आपको serial में देख लेना है कि new year का जो भी है इसमें option दिया गया है कि नहीं तो यहां पर आपको अगर new year का option नहीं मिलता है, तो आपको search बार का भी option दिया गया है, new year यहां पर search करिए जैसे आप new year सर्च करें तो आपको यहां पर new year के बहुत सारे status देखने को मिल जाते हैं, और यहां समय आपको बताने वालों कैसे आपने status बना सकते हैं तो यहां पर देखे, 2023 लिखा हुआ है हमको 2024 का status चाहिए तो हमको क्या करना होगा, यहां पर देखते हैं सबसे पहले आपके application पर और save होने के बाद complete उसमें आप change कर सकते हैं उसमें कुछ न कुछ setup कर सकते हैं तो guys चलिए इसको save होने तक wait कर लेते हैं तो guys मैं आ गया हूँ, यहां पर देखे, मेरा status save हो चुका है यहां पर option आ चुका है, यानि कि status लग चुका अपने आप लेकिन यहां पर इसमें edit करना यानि कि 2023 है, तो इसको एक बार मैं सुन लेता हूँ किस तरह से है तो guys कुछ इस तरह से है, यहां पर आपको 2023 जो है बहुता है , बहुता है, तो यहां पर इस तरह से आप देकिने नहीं है, तो यहां पर भी सकते हैं चानि 2045 और साथ में photo कैसा लगाना जैसे मैं आपको बताए, फोटो फोटो भी लगा सकते है तो मेडिया पर क्लिक करना है मेडिया पर क्लिक करने बाद फोटो पर क्लिक करना है फोटो जो भी लगाना हो जैसे यहां पर देखें मैं फोटो अपने लगाऊंगा अपने चैनल का फोटो लगाने बाला हो यहां पर चैनल का फोटो को मैं सेट करूंगा यहां पर देखें अ अब देखिए जैसे स्टार्ट होगा इस तरह से आपको कर देना है तो इस तरह से आप करेंगे तो आपका स्टेटस कंप्लीट हो जाएगा और आपका श्टीटस बन जाएगा और मुझे आसा है कि आपको पसंद भी आया होगा साथ में आपना सॉंग भी चेंज डिल